मेरे शब्द हमले जैसे तो नहीं हैं, लेकिन लोकतंत्र में विमर्श के जितने प्लेटफॉर्म हैं, वह आम सभा हो या विधानसभा का सत्र हो या मीडिया के जरिए, मैं उन सवाल को उठा रहा हूँ जो हमारे राष्ट्रीय जनता दल के घोषणा पत्र और राष्ट्रीय कार्य समितियों द्वारा पारित प्रस्ताव कि bihar में भी मंडी कानून होना चाहिए, जो 2006 में नीतीश कुमार ने उसको समाप्त कर दिया था। और आप याद करिए कि देश में जब किसानों का जब लड़ाई चल रहा था मोदी सरकार से कि तीन कृषि कानून वापस होने चाहिए, उसमें राष्ट्रीय जनता दल सहित तमाम महागठबंधन के दल पटना से लेकर दिल्ली तक के सड़कों पर लगातार हम लोग इस बात को आवाज़ उठा रहे थे। आज हम सरकार में हैं या इससे कुछ दिन पहले हम विपक्ष में थे, हम तो मंडी कानून को लेकर के और bihar में मल्टीपल एजेंसी खरीद में जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे किसानों के लिए हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और मांग है। सरकार में बैठे हुए लोग इसको लगातार अनसुना कर रहे हैं, यहाँ तक कि हमारे वास्तविक काम bihar विधानसभा में मंडी कानून पर जब मैंने प्राइवेट बिल लाया वो आज तक बहस में नहीं आ पाया। इससे चिंताजनक बात नहीं हो सकती। नीतीश कुमार जी को सीधे सीधे बहस से क्यों भाग रहे हैं इस कानून को लेकर के? वो देश के कृषि मंत्री भी रहे हैं, कृषि राज्य मंत्री भी रहे हैं, उनका एक्सपर्टीज है जैसा वो कहते हैं कि हमारा कृषि क्षेत्र, तो कृषि क्षेत्र में bihar में जो समस्याएँ हैं उसका समाधान कौन करेगा? अगर बहस में मैं मंडी कानून की जिसकी मांग कर रहा हूं उस बहस में वो कह दें कि इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन ये बहस के जरिए बात होनी चाहिए। लेकिन मौन साधने का जो षड्यंत्र जो रच रहे हैं मुख्यमंत्री जी, इस bihar की जनता जवाब चाहती है।
सत्रह साल की बात आपने की कि सत्रह साल में ज़रा बताएँ क्या विकास हुआ है।
सत्रह सालों के विकास के मॉडल को मैं देखूं, जिसमें पहला जो कृषि रोड मैप, बाकी चीज़ों को मैं छोड़ दूं, लंबा बहस का विषय है। कृषि रोड मैप वन टू थ्री, जिसमें तीन लाख दस हजार करोड़ रुपए bihar की सरकार ने खर्च करने का दावा करती है, और उसने दावा खर्च करने से पहले, पैसे को खर्च करने से पहले लोगों से कहा था कि bihar में हम अनाज का उत्पादन दोगुना कर देंगे, किसानों की आय दोगुना कर देंगे। लेकिन 2022 जब समाप्त हुआ और जब मैं कृषि मंत्री था तो मैंने रिपोर्ट मांगा कि मेरे उत्पादन में कितनी बढ़ोतरी हुई है। पता चला कि उत्पादन एक लाख टन घटा है। बात हुई थी कि दो गुना होगा, दो गुना तो छोड़ दीजिए, डेढ़ गुना भी नहीं हुआ, सवाई भी नहीं हुआ, एक लाख टन कम प्रोडक्शन हुआ इतिहास में। और फिर भी लोग कह रहे हैं कि शाबाशी चाहिए। हमारी विधायिका और विधायिका कार्य और कार्यपालिका के लोग अगर इसका ऐसी इस तरह से संतुष्ट हैं तो फिर bihar की जनता नहीं संतुष्ट होगी, विश्वास करिए। और आप लगातार देख रहे हैं, चौसा से लेकर सासाराम से लेकर सहरसा तक किसान आंदोलन हर जगह शुरू है और सरकार की नाकामियों को उजागर कर रहे हैं किसान bihar के।
बक्सर जाते हैं, बगल में ही चौसा है, किसानों से मिलना मुनासिब नहीं समझा उन्होंने।
आश्चर्य है कि आप समाधान यात्रा पे जाते हैं तो जो सबसे बड़ी समस्या थी बक्सर जिला में, किसानों के सस्ते दाम पर, औने पौने दाम पर जमीन जबरदस्ती अधिग्रहण कर रहे थे भारत सरकार की कंपनी और bihar सरकार की पुलिस किसानों को रात को 12 बजे औरतों सहित बच्चों सहित लाठी चार्ज करती है घर के भीतर। दुर्भाग्य से उन्होंने वीडियो बना लिया मोबाइल में, वो बातें बाहर तक चली गईं, नहीं तो ये कल उनको नक्सली साबित कर देते bihar पुलिस के लोग कि हम नक्सली वो थे, लेकिन वो वीडियो बाहर आ गया। इसके बाद भी उस पर बयान नहीं देना मुख्यमंत्री का, उसकी चर्चा नहीं करना, उसकी चिंता नहीं करना, किस बात की लोकशाही? जिस राज्य में आम आदमी पीटा जाता हो, किसान पीटा जाता हो अपने अधिकारों की मांग को लेकर के, अगर किसान जमीन नहीं देना चाहता है तो एक अलग बात, लेकिन कह रहा है किसान कि हमको जमीन देने को हम तैयार हैं, लेकिन हमको आज के आज के बाजार मूल्य पर हमको पैसे चाहिए और bihar की सरकार 10 साल पुराने रेट पर खरीदना चाहती है, यही तो अंतर है बस।
लेकिन उन्होंने अभी तक इस मैटर पे बात नहीं की, किसानों को पीटा गया, कहीं लाठीचार्ज भी होता है तो बोलते हैं कहाँ हुआ मुझे नहीं जानकारी है।
अब राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर उनका इस तरह का बयान तो हास्यास्पद है कि उनको यह न पता चले कि क्या हुआ, जबकि वो कहते थे, मैंने आपके ही टीवी चैनल के माध्यम से, एजेंसी की रिपोर्ट के माध्यम से मैंने देखा और सुना था कि वो कहे कि भले मैं यात्रा पे होता हूँ लेकिन मेरे आदमी एक एक रिपोर्ट को तैयार करते हैं और जब शाम को मैं जाता हूँ तो देखता हूँ और देखने के बाद उसको राजनीतिक कार्रवाई करता हूँ, प्रशासनिक कार्रवाई नहीं, राजनीतिक कार्रवाई। जैसे हमारे जैसे कोई व्यक्ति अगर कोई बयान दिए हों तो उसको ज़रूर वो शाम को देखते हैं, लेकिन इतनी बड़ी घटना हो जाने के बाद भी कहें कि हमको जानकारी नहीं है, तो फिर ये मैं क्या कह सकता हूँ इस मामले में, हमारे पास कोई बहुत उचित शब्द नहीं है इसके लिए।
आपको नोटिस जारी हुआ है आरजेडी से कि आपको पंद्रह दिन में जवाब देना है।
आ, पार्टी सर्वोपरि है, मैं समय सीमा के भीतर पार्टी को अपना पक्ष प्रस्तुत कर दूंगा लिखित में।
कहीं से क्या आपको लगता है कि कहीं से ये इशारा किया गया है कि इनको नोटिस जारी कीजिए?
सभी को पता है कि महागठबंधन के सहयोगी दल जनता दल यू के दर्जनों प्रवक्ताओं के द्वारा मेरे से इस्तीफा मांगा गया है, निकालने की बात कही गई है। दबाव है कि नहीं पार्टी पर मैं नहीं जानता, लेकिन यह पब्लिक डोमेन में है कि जनता दल यू के दर्जनों प्रवक्ताओं ने मुझे पार्टी से निष्कासन की मांग की थी और मुझे नोटिस मिला है। मैं सही समय पर समय समयबद्ध तरीके से अपना पार्टी के सामने पक्ष प्रस्तुत करूंगा।
क्या आपको लगता है कि जो नोटिस है ये प्रेशर में है?
मैं यह नहीं कह सकता कि पार्टी मेरी दबाव में कहीं है, लेकिन पब्लिक डोमेन में है कि मांग तो की ही गई थी।